नमस्कार न्यूज आज में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ दीपती भटना गया लोग सबाचना 2019 में निर्वाचन आयोग ने इस बार मतगर्णा में बड़ी जाहत दी हैं अगर मतगर्णा शुरू होने के बाद ऐसी मशीने मिलती हैं जिन में पीठा सीन अधिकारी मौक पोल जोड़ कर क्लियर करना भूल गया है तो ऐसी मशीनों के लिए परमीशन नहीं लेनी होगी और रिटर्निंग आफिसर खुद ही मशीनों से वीवी पैट परची का मिलान कर सकीगा अभी तक निर्वाचन आयोग से अनुमती लेनी पड़ती थी कि जिसमें करीब दो निकली जिन में पीठा सीन अधिकारियों ने मौक पोल क्लियर नहीं किया इसके रिपोर्ट ततकाल चुनाव आयोग भीजी गई और मौक पोल क्लियरंस के लिए अनुमती ली गई इन मशीनों के अनुमती तो मिल गई लेकिन अब मतगणना के दोरान अगर ऐसी और मशीने निकलती हैं तो रिटर्निंग ऑफिसर को आयोग से कोई पर्मीशन नहीं लेनी होगी निर्वाचन आयोग ने हाल ही में निर्देश चारी कर स्पष्ट कर दिया है कि मतगणना के दोरान अगर ऐसी और मशीने निकली तो उनका मिलान आर ओ वीवी पैट परची मिलान से कर सक हैं जो तेईस्त कारिक को सुबह आठ पांच वजे रंडमाइजेशन की प्रक्रिया होगी मतदान जो कांटिंग कर्मियों की उसके बाद च्छे बजे स्टॉंग रूंग खोला जाएगा आठ वजे सभी हॉल्स में कांटिंग प्राड़म हो जाएगी इवियम की पोस्टल बाद की और इस बार पूरी जो प्रक्रिया थी इसमें फल c इसे लेकर सभी प्रक्रियाओं का पालंब किया गया है हमारे जो भी कोरेडोर्स इसमें जाएगी उस वह उस स्टूर्ट में सीसी टीवी लगे रहेंगे जो जो का जो कख्ष होंगे उसके इंदर वीडियोग्रा जाएगी, वहाँ पर मीडिया कर्मी अपना कबरेज के लिए आ सकते हैं, और इसके लावा सभी जो फैसिलिटेशन सेंटर रहेगा, जिसमें सभी जो उमीदवार हैं और उनके जो एजेंट्स हैं, उनके लिए भी फैसिलिटेशन सेंटर मनाए जाएगा। क्वालियर से भुपेंदर साहु के रिपोर्ट न्यूज आज, फिलहाल के लिए मुझदी जाद आप बने रहें न्यूज आज के साथ।